समर स्टार्ट होते ही हम होम मेकर्स की किचन लाइफ भी केयरिंग और मोर रिस्पॉन्सिबल हो जाती है, अपनी और सब फैमिली मेम्बर्स की हेल्थ और वेल बीइंग को लेकर। जब तक कुछ tricks and particular tips follow ना किए जाएं तो ये लू बरसाती हुई तपती हुई गर्मी का मुकाबला करना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा, जिसमें स्पेशली हमारे लिक्विड कंजम्पशन सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, welcome to womeniaATF। सबसे पहले तो दूध बहुत सेंसिटिव लिक्विड होने की वजह से बॉयल करते साथ ही उसको रूम रूम टेम्परेचर पर हो जाने के फ़ौरन बाद मैं फ्रिज में रख देती हूँ। ठंडा हो जाने के बाद अच्छी सी मलाई की लेयर बन जाती है, जिसको उतार कर घी बनाने के लिए मैं स्टील के बर्तन में फ्रीज़र में रखकर जमा करना शुरू कर देती हूँ। घी बनाने की ऑलरेडी वीडियो अपलोडेड है मेरे चैनल पर, you can check it out. तो ये मलाई जो है ठंडे दूध से बहुत अच्छी उतरती है और इस तरह से फ्रीज़र में फिर हमारी गर्मी में मलाई ख़राब भी नहीं होती। अब जो दूध बाकी बचता है ना, उसको मैं ना शीशे के एयर टाइट ये मैंने रखा हुआ है जार, उसके अंदर मैं ना वर्टिकल बॉटल में डाल कर रख लेती हूँ, क्योंकि ये ना हमारे फ्रिज के डोर में एट अ टाइम आ जाती है और वर्टिकल स्पेस भी फ्रिज के डोर की यूज़ हो जाती है। और फिर हम अगर उसको वैसे पतीली में रखें तो बहुत ज़्यादा फ्रिज की जगह ज़ाया भी हो जाती है और हमें फिर बाकी चीज़ों के लिए जगह नहीं मिलती। इसी तरह गर्मी में हमारे ये जो प्याज और ये लहसुन वगैरह होते हैं ना, इनको संभालना बड़ा मुश्किल होता है, गल जाते हैं बहुत ज़्यादा जल्दी। एक तो थोड़ी क्वांटिटी में मैं लाती हूँ, किलो दो किलो से ज़्यादा नहीं। दूसरा इस तरह की टोकरी जो है ज़्यादातर लोग यूज़ कर रहे होते हैं, तो मैंने ऑलरेडी बताया हुआ कि मैश बैग या पॉली बैग्स लगा कर ना इस तरह से फिर मैं उसके अंदर रखती हूँ, तो फिर ये गंद वगैरह जो होता है ना हमारी बास्केट को गंदा नहीं करता, तो बास्केट क्लियर रहती है। और दोबारा से नया बैग चेंज करके तो फिर से हम उसके अंदर अपने प्याज और लहसुन वगैरह रख लेते हैं, तो ये हमारी टोकरी की भी बचत हो जाती है और कुछ थोड़ा सा ना गलने से प्याज बच जाते हैं। लेकिन ना ये जो ट्रे आती है ना अंडों के साथ, इसका मटेरियल बहुत ज़बरदस्त होता है, बहुत ज़्यादा मॉइस्चर एब्जॉर्बिंग होता है, इसके अंदर ये सेक्शंस भी बने होते हैं, ये बड़ा अच्छा रह जाता है। तो इसके साथ ही ना आजकल ये बास्केट मैंने मंगवाई है, ये मेरे हस्बैंड दुबई से लेकर आए हैं, स्टेनलेस स्टील की बनी हुई है, नीचे से भी ये नेट बनी हुई है, तो हवा पास होने का बहुत अच्छा ज़रिया है और बड़ी कॉम्पैक्ट सी रेक्टेंगुलर शेप में है, तो मुझे बड़ी अच्छी लगी। ये दो ही वो लेकर आए हैं, मुझे तो ज़्यादा चाहिए थी लेकिन सामान में जितनी वो ला सके। तो मैंने क्या किया कि एग ट्रे जो होती है ना, इसको मैंने काट लिया उसके साइज़ के अकॉर्डिंग, इस तरह से वर्टिकल दो सेक्शंस मैंने बना लिए, क्योंकि मेरी बास्केट थी वर्टिकल सॉरी रेक्टेंगुलर, तो उसके साथ मैंने इसको फिक्स कर दिया। अब आप ये देखें, अब ये हमारे अच्छे से ऑर्गेनाइज़र बन गए हैं और गर्मी के अंदर जो हमारे प्याज जल्दी से गल जाते हैं ना बेस पर उनको प्रेस होने की वजह से, तो अब ये प्रेस नहीं होंगे और बेस पर जो इस तरह का गत्ते का मटेरियल लगा हुआ है ना, तो वो बहुत अच्छा हमारे मॉइस्चर को एब्जॉर्ब रखेगा, हवा भी पास होती रहेगी और इस तरह से मेरे प्याज जो हैं वो बिल्कुल बच जाएंगे गलने से। इसी तरह से ये सेक्शंस के अंदर गार्लिक्स तो इतने ज़बरदस्त फिक्स हो गए ना कि मुझे बहुत ही अच्छा लगा ये ऑर्गेनाइज़र भी यूज़ करके और ये ट्रे भी यूज़ करके। तो ये आइडिया बहुत ज़बरदस्त है, आप ज़रूर फॉलो कीजिए। तो ये वर्टिकल स्पेस भी यूज़ हो जाती है इस तरह से, ये वाली स्टेनलेस स्टील की ख़राब भी नहीं होती और सालों साल चलती हैं।
इसी तरह से ना हमारी स्किन केयर भी बहुत ज़रूरी होती है। अपने आप को हाइड्रेटेड रखना तो मस्ट है सारे दिन में, तो सादा पानी भी तो पीना होता है ना। अब ये जो पुदीना और ये आपको नज़र आ रहा है जिंजर और लेमन, ये सब सिर्फ वेट लॉस के लिए ज़रूरी नहीं है। पहले जब लोगों को इतनी अवेयरनेस नहीं थी तो लोग ये इस तरह के डिटॉक्स वाटर ना ज़्यादातर वेट लॉस के लिए यूज़ करते थे। लेकिन मैं आपको बताऊं, आपके हेल्दी लाइफस्टाइल के लिए कोई भी हो, किसी एज में भी हो, तो आप ये वाला ड्रिंक, आपने सादा पानी भी तो पीना है, तो सारे दिन में अगर एक पाँच मिनट में ये चीज़ें कटिंग करके आप एक बॉटल में रख लेंगे और सारा दिन उसको कंज्यूम करते रहेंगे, चाहे बच्चे हों, चाहे बड़े हों, चाहे बूढ़े हों, स्पेशली जो लोग डायबिटिक हैं या जो लोग हार्ट पेशेंट हैं, उनके कोलेस्ट्रॉल लेवल को कम करने के लिए भी ये बहुत ज़बरदस्त लिक्विड काम करता है। तो एक और चीज़ मैं आपको बताती हूँ, आप अब अगर अपनी ट्रे, जो आइस क्यूब्स वाली ट्रे होती है ना, उसके अंदर अगर आप ये पुदीने के पत्ते, जो समर में हम बहुत पुदीना यूज़ करते हैं, इसके इतने सारे बेनिफिट्स हैं कि अगर अब मैं आपको बताने लग जाऊँगी तो पूरी एक वीडियो उसके लिए कम पड़ जाएगी। एनीवेज़, ये पुदीना आजकल हमारे बहुत ज़्यादा यूज़ में है, तो इस ट्रे में ना इस तरह से मैंने उसका एक एक पेटल उसकी काट के रख ली है। तो बस उसके अंदर ना मैं अब इसका पानी जो है फिल कर दूँगी। अब फिल करके ना इसको जब मैं फ्रीज़ कर लूँगी ना, तो ये हमारे आइस क्यूब्स तो हमें डेली रूटीन में चाहिए ही होते हैं, जिस भी लिक्विड में हमने डालने हों। तो बस इनके मैं क्यूब्स जब बना लूँगी ना, तो मैं आपको आगे चलकर बताती हूँ कि ये क्यूब्स देखने में इतने अच्छे लगते हैं। एक तो हमारे क्यूब्स रेडी हो गए और दूसरा ये जो पुदीने वाले क्यूब्स रेडी हो गए। अब एक और आपको ड्रिंक बताती हूँ। अगर आपके घर में गाजरें तो आती हैं, ऑलमोस्ट हर घर में आती हैं, और बीटरूट भी आता है। इतने इसके फ़ायदे हैं कि इसके लिए भी वीडियो बहुत कम पड़ जाएगी। एनीवेज़, ये दोनों चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं, तो आप जब भी इस तरह के आइस क्यूब्स बनाएं ना, तो उनके अंदर पुदीना डालकर, तो ये प्रेजेंटेबल भी बहुत लगते हैं, देखने में भी बहुत अच्छे लगते हैं। ड्रिंक तो हमारा हो ही जाता है कूल, लेकिन उसमें जो ये पुदीने के बेनिफिट्स ऐड हो जाते हैं ना, ये अपनी जगह पर एक एडिटिव का काम करते हैं। तो हम ये फिज़ी ड्रिंक्स वगैरह भी तो यूज़ करते हैं ना, उनको बिल्कुल अपनी ज़िंदगी से निकाल दें। उसी के लिए आज ये एक और ड्रिंक मैं आपको बताने लगी हूँ कि किसी किस्म के कैंड ड्रिंक्स और फिज़ी ड्रिंक्स को बिल्कुल माइनस कर दें अपनी लाइफ में से। केरियाँ आजकल बहुत आम है, ये मैंगो के जो रॉ फॉर्म होती है, आप इसको बस मंगवाएं। अचार के लिए भी तो आप मंगवाते हैं ना, तो मेरे कहने पर ये ड्रिंक आप बनाएं। बस आपने इनको कट कर लेना, इनकी गुठलियाँ अलग कर लेनी है क्योंकि ये थोड़ी सी सोर होती हैं, तो आप इनको अलग करके, और हाँ साथ एक और समर में कतीरा गूंद जो है उसको थोड़ा सा ना आप इस तरह बना कर रख लें किसी भी ड्रिंक में ना, जो जैसे मैं अभी ये बनाने लगी हूँ तो आप इसके अंदर डालेंगे तो और हमारे हेल्थ बेनिफिट्स हो जाएंगे। तो बस इसके अंदर मैंने जैगरी पाउडर, रोस्टेड ज़ीरा पाउडर और काला नमक और इस तरह से लेमन स्क्वीज़ कर दिया। इतनी नॉर्मल सी चीज़ें हैं कि ये हमारे हर घर के हर किचन में मौजूद होती हैं। बस हम थोड़ा सा ना चीज़ों को सुपरफिशियली देख रहे होते हैं, लेकिन वही चीज़ें इतनी बेनिफिशियल होती हैं ना हमारे लिए कि बस हम पाँच मिनट लगाते हैं और ये हमारा ड्रिंक रेडी हो जाता है। इसको मैंने ग्राइंड कर लिया एक ग्लास पानी में डालकर। अब इसको, इसका जो पल्प होगा ना उसको अच्छे से मैं मैश कर लूँगी ताकि सारे इसके जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो सारे नीचे चले जाएँ। इसको थोड़ा सा डाइल्यूट करके बस इसके अंदर मैंने आइस क्यूब्स डाल ली हैं। इतनी सी बात थी और इतना हेल्दी, इतना ज़बरदस्त ड्रिंक बनकर रेडी हो गया है कि आप किसी को भी सर्व करेंगे ना तो बहुत उसको पसंद आने वाला है। इसमें मैंने जैगरी पाउडर ऐड किया है, आप चाहें तो शुगर भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन आपको जो मेरे पुराने व्यूअर्स हैं उनको पता है कि मैं अनहेल्दी ऑप्शंस को बहुत कम अवेल करती हूँ और आपको हेल्दी ऑप्शंस जो हैं उनकी तरफ आपको लेकर जाना चाहती हूँ। तो अगर आप चाहें तो शुगर भी यूज़ कर सकते हैं, but jaggery powder is a best alternative of white sugar, ठीक है। तो ये बहुत अच्छा ड्रिंक बनकर रेडी होता है, ज़रूर ट्राई करें आप। जितने ड्रिंक अभी तक मैं आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ वो सारे healthy Drinks हैं और ये कोक्स और स्प्राइट और हर किस्म के कैंड और शुगर से फिल्ड और प्रिजर्वेटिव से फिल्ड और इतने एडिटिव्स डाले होते हैं। देखें लोग लोग इस तरह के ड्रिंक्स के अंदर ना फ्लेवर भी ऐड करते हैं अपनी वीडियो को खूबसूरत दिखाने के लिए, लेकिन मैंने इसके अंदर कोई भी फूड कलर नहीं डाला। गर्मियों में स्वेटिंग की वजह से हेयर फॉल होना तो मस्ट हो जाता है, तो उसके लिए ना आप वीकेंड्स पर इस तरह का ये जो मैं आपको दिखा रही हूँ ना, ये हेयर ऑयल बहुत अच्छा है। ये कोई पेड प्रमोशन नहीं है, ये मैंने ज़ाती तौर पर यूज़ किया है, बच्चों ने मंगवाया था। ये एंटी हेयर फॉल है, बहुत ज़बरदस्त ऑयल है। तो आप इसकी ऑयलिंग करके तो बच्चों का जो हेयर फॉल होता है ना, स्पेशली गर्मियों में आपके भी हेयर फॉल हो तो आप भी यूज़ कर सकते हैं। स्वेटिंग से जो है ना हमारे स्कैल्प जो है बहुत वीक हो जाती है, बहुत ज़्यादा उसकी केयर की ज़रूरत होती है, तो आप इसको ज़रूर यूज़ करें। So this was all for today. I hope you will like today's content of this summer hacks. New viewers, please do subscribe my channel and press the bell icon to get all the notifications from time to time. Take good care of yourself. See you super soon in the next video. Thanks for watching. Stay connected for more. Allah Hafiz.